अगर हम घर में तंदूरी पनीर टिक्का बनाते हैं तो रेस्टोरेंट वाला टेस्ट तो आ ही नहीं पाता, क्योंकि सभी के पास तंदूर नहीं होता। पर आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिना तंदूर के एकदम होटल रेस्टोरेंट जैसा स्मोकी फ्लेवर वाला पनीर टिक्का की रेसिपी, जिसे बहुत आसानी से आप घर पर बना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि मैंने इसमें बहुत से टिप्स और ट्रिक्स बताए हुए हैं जिससे आपका पनीर टिक्का बिल्कुल होटल की तरह बनेगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं रेसिपी। हेलो दोस्तों, मैं नीता आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Neeta in the kitchen में। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन भी हिट कर दीजिए ताकि मैं जब भी अपने नए रेसिपी अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिले। तंदूरी पनीर टिक्का बनाने के लिए मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर को ऐसे क्यूब्स में कट कर लिया है। पनीर के क्यूब्स थोड़े बड़े रखना है, छोटा बिल्कुल भी नहीं रखिएगा। दो प्याज को मैंने इस तरह से क्यूब्स में काट लिया है। एक कैप्सिकम को भी क्यूब्स में कट कर लिया है। इसके साथ ही दो बड़ा चम्मच भुना हुआ बेसन लिया है। जो घर में नॉर्मल चम्मच यूज़ करते हैं ना, उसी चम्मच से मैंने बेसन लिया है। इसे हमें बिना तेल के ही ड्राई रोस्ट करना है लो फ्लेम पर एक दो मिनट के लिए। इसमें कलर नहीं आना चाहिए, बस इसका ध्यान रखिएगा। ये बहुत ही ज़रूरी इंग्रेडिएंट है पनीर टिक्का के लिए, जिसे होटल वाले भी यूज़ करते हैं। यही देगा इसके मैरिनेशन को प्रॉपर बाइंडिंग। एक बड़े बोल में मैंने three fourth cup hung curd लिया है। इसके लिए डेढ़ कप दही को मैंने आधे घंटे के लिए कपड़े में बांधकर टांग दिया था। अब दही के साथ इसमें हमने डाला है वन टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून चाट मसाला, इससे बहुत ही अच्छा चटपटा स्वाद आता है। वन टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर और अब इसमें जाएगा half teaspoon garam masala powder, one teaspoon भर के कश्मीरी लाल मिर्च। ये ज़्यादा तीखा नहीं होता, लेकिन इससे बहुत ही बढ़िया कलर आता है पनीर टिक्का में। तो आप चाहें तो इसकी जगह देगी मिर्च भी ले सकते हैं। बाज़ार वाले इसकी जगह food कलर का इस्तेमाल करते हैं, जो हम नहीं कर रहे हैं। अब इसमें डालेंगे one fourth teaspoon black pepper powder, half teaspoon हल्दी पाउडर, जो भुना हुआ बेसन था उसे डालेंगे, वन टेबलस्पून भर के कसूरी मेथी, इसे हम हाथों से क्रश करके डालेंगे, हाफ टी स्पून नमक, एक बड़ा चम्मच जिंजर गार्लिक ग्रीन चिली का पेस्ट। अब जो सबसे ज़रूरी चीज़ डालेंगे जिससे पनीर टिक्का में असली स्वाद आता है, वो है सरसों का तेल। यहाँ मैंने दो टेबलस्पून सरसों तेल का धुआं उठने तक गर्म कर लिया है। इसे गर्मा गर्म डालेंगे और इसमें हाथ बिल्कुल भी नहीं लगाइएगा क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा गर्म है। चम्मच से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और लीजिए, हमने सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। बिना कलर डाले ही आप देख सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च से कितना बढ़िया कलर आया है। तो कितनी आसानी से होटल जैसा पनीर टिक्का का मैरिनेशन तैयार हो गया है ना। अब इसमें डालेंगे कटे हुए शिमला मिर्च और कटे हुए प्याज, फिर पनीर के क्यूब्स। अब इन सबको हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्पैचुला से।
आपको अगर स्पैचुला से मिक्स करने में प्रॉब्लम हो
तो हाथ से भी इसे मिक्स कर सकते हैं, बस ध्यान रहे पनीर बिल्कुल भी ना टूटे।
या फिर
पहले प्याज और शिमला मिर्च डालकर मिक्स कर लीजिए,
फिर पनीर डालकर मिक्स कीजिए।
तो आप देख रहे हैं ना, पनीर और सब्जियों के ऊपर कितने अच्छे से मैरिनेशन की कोटिंग आ गई है।
अब हमें इसमें होटलों रेस्टोरेंट जैसा देना है
एक बढ़िया सा स्मोकी फ्लेवर। तो इसके लिए सेंटर में एक छोटी कटोरी डालेंगे
और उसमें जलता हुआ कोल यानी कोयला डालेंगे, जिसे मैंने गैस के फ्लेम पर डायरेक्टली थोड़ी देर के लिए रख दिया था और इसमें अच्छे से आग सी लग गई है। अब इस कोल के ऊपर थोड़ा सा घी डालेंगे
जिससे धुआं उठने लगेगा और इसे फटाफट हम कवर कर देंगे
दस मिनट तक इसे ऐसे ही छोड़ देंगे
ताकि सारे मिक्स में अच्छे से स्मोकी फ्लेवर चला जाए। दस मिनट के बाद कवर हटाकर कोयले वाले कटोरी को हटा देंगे। फिर इसे एक बार हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे।
अब बारी है इसके फाइनल प्रोसेस की। इसके लिए स्क्यूअर्स में हमें इसे लगाना है और फिर सेकना है।
अब हम ऐसा स्क्यूअर्स लेंगे, इसे ऑनलाइन आसानी से आप ले सकते हैं।
यहाँ पर मैं कुछ टिप्स बताने वाली हूँ जिसकी वजह से सब्जियाँ और पनीर स्क्यूअर्स से बाहर नहीं निकलेंगे या फिर रोल नहीं होंगे, ये बिल्कुल लॉक हो जाएंगे और आप अच्छे से इसको सेक पाएंगे।
तो इसमें सबसे पहले हम लगाएंगे प्याज का बीच वाला इस तरीके का पार्ट जो सेंटर में होता है ना प्याज के, वो वाला पार्ट हम हटाएंगे नहीं, जनरली हम हटा देते हैं, तो उसको हम रखेंगे। सबसे पहले इसे लगाएंगे, ये बिल्कुल भी लॉक कर देगा और पनीर, प्याज या शिमला मिर्च को बिल्कुल भी हिलने नहीं देगा। फिर शिमला मिर्च लगाएंगे, उसके बाद पनीर।
पनीर को इस तरीके से ट्रायंगल में हम लगाएंगे। ऐसा हम इसलिए करेंगे क्योंकि ऐसा करने से सब्जियां और पनीर अच्छे से चारों तरफ से सिक जाती हैं, कहीं से भी कच्चा नहीं रहता है। फिर से हम सेम चीज़ रिपीट करेंगे। तो अब जो प्याज हम लगाएंगे वो क्यूब्स वाले प्याज लगाएंगे। तो प्याज, फिर शिमला मिर्च, फिर वैसे ही ट्रायंगल में करके हम पनीर लगाएंगे। इसी तरह से पूरे स्क्यूवर्स को हम तैयार कर लेंगे और सबसे एंड में फिर वही सेंटर वाला जो प्याज का पार्ट है उसी को लगाएंगे।
तो दोनों तरफ से ये बहुत ही अच्छे से लॉक हो जाता है।
यही इसका सीक्रेट है कि बहुत ही अच्छे से स्क्यूवर्स में रहता है ये स्टेबल और बिल्कुल भी हिलता नहीं है सेकने के टाइम में
और बाहर भी नहीं निकलता है। तो अब ये हमारा स्क्यूवर्स तैयार हो गया है। अब इसे सेक लेंगे। इसे डायरेक्टली हमें गैस पर सेकना है, तो गैस का फ्लेम ऑन करके फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे सेकते समय फ्लेम से थोड़ा ऊपर रखना है और चारों तरफ घुमाते हुए इस तरीके से सेक लेना है ताकि चारों तरफ से इक्वल सिक जाए।
इसके ऊपर जो स्पॉट आपको दिख रहा है ना, ये फायर का स्पॉट दिख रहा है।
इसी से कमाल का होटल और रेस्टोरेंट जैसा तंदूरी टेस्ट और स्मोकी फ्लेवर आता है पनीर टिक्का में। यही तो मेन सीक्रेट है। तो अब आप देख सकते हैं हमारा पनीर टिक्का बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। कितना बढ़िया दिख रहा है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा लुक आ रहा है ना।
इसी तरह से हम सारे पनीर टिक्का को सेक लेंगे।
ये ऊपर से देखने में एकदम रेस्टोरेंट जैसा तंदूरी पनीर टिक्का का लुक दिखेगा और
अंदर से एकदम जूसी बनेगा। तो अब ये बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। इसे एक एक करके एक बड़े बोल में डाल देंगे तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी बनता है ये। आप इसको जरूर ट्राई कीजिएगा, एकदम होटल रेस्टोरेंट वाला स्वाद आपको मिलेगा। तो देखा ना आपने, बिना तंदूर के बढ़िया सा स्मोकी फ्लेवर का पनीर टिक्का तैयार हो गया है। इसे देखकर किसका मन नहीं करेगा इसको बनाकर खाने का।
मुझे यकीन है ट्राई करने के बाद कमेंट किए बिना आप बिल्कुल भी नहीं रह पाएंगे कि बहुत ही अच्छा बना है।
तो दोस्तों यकीन कीजिए, इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एकदम होटल रेस्टोरेंट वाला स्वाद आपको मिलेगा। इसमें हमें कुछ और भी चीज़ें डालनी है जो इसके स्वाद में चार चांद लगाएगा। तो अब इसमें जाएगा दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक बड़ा चम्मच मेल्टेड बटर। बटर ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, बिल्कुल होटल रेस्टोरेंट वाला फ्लेवर देगा अगर आप बटर डालिएगा। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब इसे सर्व कर लेते हैं। इसे मैं लच्छा प्याज और हरी चटनी के साथ बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा मैं सर्व कर रही हूँ। इस पनीर टिक्का को जो भी खाएगा वो खाता ही रह जाएगा। इसके साथ ही आपको बहुत तारीफ मिलेगी, सभी कहेंगे इसे कैसे बनाया। लग रहा है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला पनीर टिक्का। तो एंजॉय कीजिए इस पनीर टिक्का वाला स्टार्टर को।
इतनी अमेजिंग paneer tikka की रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो इसके लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है।
उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की तंदूरी पनीर टिक्का की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इसके साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। फिर बहुत जल्दी मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।